उत्तरा खंड के मुख्यमंत्री तीरत सिंग रावत ने शुकुरवार को पद से स्थीफा देने की पेशकर्ष की है जानकारी के मुताबिक उन्होंने बीजेपी के राष्टी अध्यक्ष जेपी नड़ा को एक पत्र लिकाए जिसमें उन्होंने ये पेशकर्ष की है इसके पीछे की वजे सामविधानिक संकट पैदा होना बताया गया है राज्य सियासी हलचल के बीच रावत ने जेपी नड़ा से मुलाकात भी की थी परियवेक्षक के तौर पर नरेंदर सिंग तोमर आज देरादूं पहुंचेंगे शाम तीन बजे विधान मंडल दल की बैठक होगी तो केंदरे मंत्री नरेंदर तोमर परियवेक्षक बनकर उत्राखंड पहुंचेंगे और महत्वकून बात ये कि आज शाम तीन बजे जो है वो विधायक दल की बैठक होने जा रही है उत्राखंड को आज मिल सकता है नया मुख्य मंत्री और सुत्रों से मिली खबरों के मुताबिक कोई मौजूदा विधायक की मुख्य मंत्री बनेगा सीएम तीरत सिंग रावत ने आदी रात को राज़ेपाल को अपना स्तीफा सौपा उत्राखंड को आज नया मुख्य मंत्री मिल सकता है दिन भर इस से जुड़े हर घटना करम पर हमारी नजर बनी रहेगी लेकिन इस वक्ती बड़ी कबर यही कि उत्राखंड के मुख्य मंत्री तीरत सिंग रावत ने अपना स्तीफा राज़ेपाल को सौप दिया है उत्राखंड में अगला सीम कौन होगा मुख्य मंत्री के रेस में कौन है सत्पाल माराज, दन सिंग रावत, रितु खंडूरी, पुशकर सिंग धामी ये चार नाम ऐसे हैं जिनको लेकर चर्चाएं तेज हैं कि क्या इनुमें से हो सकता है उत्राखंड का नया मुख्य मंत्री सीम तीरत ने आधी राथ को अपना स्तीफा सौप दिया है और आज ही देरादू में विदान मंडल की बैठक भी होने जा रही है और कहा जा रहा है कि आज ही तै हो जाएगा कि अगला मुख्य मंत्री कौन होगा रेस में कौन-कौन है ये चार चेहरे जिनके नमू पर उसवक्ष चर्चाएं चल रही हैं अटकले लगाई जा रही है और ये उसवक्ष की तस्वीर आधी रात की जब स्तीफा देने पहुंचे दे सत्पाल महराच विधायक है चौबटा खाल से तीरत सरकार में क्याबिनेट मंत्री है और त्रिवेंद्र सरकार में भी क्याबिनेट मंत्री रहे तो आखिर रेस में कौन-कौन है उनके बारे में जान लिजे सत्पाल महराच का भी नाम आगे चल रहा है चौबटा खाल से विधायक तीरत सिंग सरकार में भी मंत्री रहे त्रिवेंद्र क्याबिनेट में भी उनको जगा मिली यहाँ भी मंत्री है और अगला नाम धन सिंग रावत श्रिनगर सीट से विधायक है धन सिंग रावत का भी नाम लिया जा रहा है कि क्या उनके उपर शीश नेत्रित्व विश्वास जता सकता है क्या उनको मुख्य मंत्री पत दिया जा सकता है पुशकर सिंग धामी, खटीमा से वधायक, कुमाओं के खटीमा से दूसरी बार विधायक चुने गए हैं और पुशकर सिंग धामी का भी नाम चल रहा है कि क्या अगले मुख्यमंत्री वो बनाई जा सकते हैं इसके लावा रितु खंडूरी विधायक है रमकेश्वर से, उत्रखंड भाजपा की महिला इकाई की अध्यक्ष भी हैं तो यह जो चार नाम है अपने देखेगी जो इस वक्त सीम रेस में सबसे आगे चल रहे हैं पुवन चंद खंडूरी की बेटी जी तो खंडूरी इसमें है, खटीमा से जो विधायक हैं वो इसमें आगे चल रहे हैं लेकिन जो तो सबसे ज़्यादा प्रबल दाविदार बताये जा रहे हैं उसमें सत्पाल महराज भी हैं जो कि दिल्ली भी आये थे, जब भी पूरा घटना करम चल रहा था, वो दिल्ली में भी थे, इस बीच में उच्चेशिक्षार राज्यमंत्री धन्सिंग रावत का नाब भी चल रहे हैं जो कि इश्यनगर विधानस अबास से इस वक्त विधायक हैं पंकर जजयना मुख्यमंत्री आवास के बिल्कुल बाहर खड़े, रवी कहिंतूरा राजभवन के बाहर कड़े हैं आप दर्शकों को बता राथ करने तो इस वक्त में जो मुख्यमंत्री में आवास के बृढ़ना रहेगं वक्त खड़ा हूँ जीमस रोड पे और आज को पूरा खटना करम है उसके लगातार एबिपी गंगा के नजर रहेगी कि क्या कुछ होता है लेकिन अगर कल की बात करें तो कल देद रात को मुख्यमंतरी तीरत सिंग रावत ने अपना इस्तिफा राज येपाल को सौपार उस में ये देखना हुआ कि जो सीनर विदायक है जैसे कि नाम आपने भी जिक्र किया तमाम उनकी बारे में आपने बताया उसी पर आज निगाए है कि कौन अगला मुख्यमंतरी उत्राखंट का होगा लेकिन जो कल का पूरा सियासी घटना करम रहा वो काफी पूरे प्रदेश के लिए एक ऐसा था जिसको जिसकी किसी ने शायद कल्पना नहीं की थी हालांकि कुछ दिनों से लगा तार जो अटकले तेज थी उसको एबीप गंगा दिखा रहा था कि उत्राखंट के राजनीती में कुछ बड़ा होने वाला है और शिर्श सत्ता परिवर्तन जैसी जो स 7-4 वाला दिया गया है वो दिया गया कोविट का और यहीं सरकार का कियना है कि कोभीट की वजह से संग जो ऊक चुनाव नहीं हो सकते ते और जिस वजह से इस Alle से बार मुक्ष्य मंत्री ऽुह ही बदलना पड़ा हो और उन्वीधायक मैंसे एक मुक्य को चुना जाएगग पर उनको कोई चुनाव करानी की आवशक्ता नहीं होगी, तो तमाम आज को पूरा घटा करा में, वो काफी महत्वकून है, उत्राखंज के लेक्ट सभी की निगाहें, उस पर है कि आज के दिन क्या क्या होता है, जल्द से पंकच का रूप कर रहते हैं, पंकच आप बताएं अपनी लोकेशन की आप इस वक्त कहां पर है, क्या कोछ हल्चर है, मुख्यमंत्री की जो रेस है, एक तो बुजलिस हमने दर्शुमों को दिखाई वो है, क्या कोई और नाम भी है जो इस वक्त चर्चा में, क्योंकि हमने देखा थे इससे पहले जब त्रिवेंद सिंह को जो है गदी पर बिठा दिया गया था, तो वो और कौन-कौन से नाम है, जिनके चर्चा नहीं हो रहे, लेकिन वो चर्चा में, रेस में राजिब मैं इस बक तो भाजपा मुख्याले के बाहर हूँ, जहां आज सफसे ज्यादा हल चलो होने वाली है, और यही बाजपा मुख्याले पर थोड़ी देर बाद, तमाम कारकर्टाओं का होता हमने तो पजमाबड़ा यहां लगने वाला है, सुवे की ऐसुरवात से ही यहां तैयारिया सुरू होगी, यह साफ सफ़ाई का काम यहां चल रहा है, और यह कहिए कि आने वाले एक तो गूते बाद यहां बाद यहां बाजपा की कारकर्टाओं का आना सिल्सुला सुरू हो जाएगा, क्योंकि तफकी नजरे यही पर चिश्ट होंगी, अब जो बड होने वाला है, और अच्छाई भी सामने आई है, एक जो अटक्रे लगाई जारी थी, कि मुख्यमंदी तीरस्की रावत इस पर देंगे या नहीं देंगा, कल देर नाथ इसका पटक शेप हो गया है, और नए मुख्यमंदी के लिए सुरू हो गई है, और यह कहा जा सकता है कि नए तेरो में इस पर इस पर दोड़ में चल रहे हैं, अब इसका अंतिम निर्डा जो है, विधाय मंदल लल्गी पैठक का हो गर यह भी कहा जा सकता है, जिले दुरान आजी पर देखा गया है, इतने संभावित नाम मीडिया में या पैठक चल गया है, उनमें एक भी न कि निर्टी से दावत को उतरा खंड की सखता, तो तो इसे में का सकता की कुछी भी हो सकता है, बहाजपा अंतिम ने लेती है, और अंतिम इक ऑए ज़नी से पर दुरा जाता है, जिले दिले ती होन आता है, सभी को एक सेमती के साथ यह कह ज़ए निताव को उपना भी तो तीन बजे तक का जो वक्त है वो बेहत महत पुण है क्योंकि इसी दौरान जो सारे घटना करम है वो हमें देखने को मिलेंगे आप दोनों उस पर नजर बनाए हुए है रुख करेंगे पंकज राना का वो भी हमारे साथ हैं पंकज बताईएगा कि आज तीन बजे तक का वक्त है और जब सारे घटना करम इस दौरान हो जाएंगे परिवेक्षक बनकर नरेंज सिंग तोमर भी आ रहे हैं इस दौरान किस से उनकी मुलाकात होगी परियावेक्षक तक लगभग नो जगी करीमिया पहुच जाएंगे थाड़े नो वजे तक का आने का उनका वक्त है और आने के बाद पहले भाश्वा के समय मुलाकात करेंगे मुलाकात करेंगे और एक नाम की आप सी सहमती के तोर पर विधायकों से बासित करेंगे तो बाद ना बने उसके ना रहे कि अलग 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 नेताओं के नाम सामने रगड़े के इस बार जो उस्तराखन का मुख्यमंत्री होगा वो विधायकों में से ही होगा को कि भाश्वान जो गल्सी कि उससे सबक लेकर भाश्वाब यह नहीं चाठी कि इस तांसत्त को या वि ना मुख्यमंत्री बनेगा वो गड़वाल से बनेगा या कुमाउस से बनेगा अब बीजेपी कौन कौन से समभी करण सादेगे इस वक्त पहाड़ों की बात करें तो ब्रहमन ये कह रहे हैं कि ठाकरों को प्रात्मिक तर दी जाती इसलिए रावत को मुख्यमंत्री बना द वो बैसे मारे वन से बात करें तो इस वक्त विदाफ करें अगर रहा लेकिन अगर पहले देखा जाए तो कॉंग्रेस से वो BJP में आये हैं और ऐसे में उनके नाम की अभी फिलाहल चर्चाएं तेज हैं जरूर और इसके बाद ही हम अगर बात करें तो चाहे धंसिंग रावत हो या फिर अगर बात करें कुमाओ अगर शेत्र से देखें तो बिशन सिन चुफाल जो की लगातार प हो जाएगा विदान दल की बैठा में पूरा निश्चित है कि आज कई न कहीं आज उत्राखन को नया सीम कौन होगा इस तमामें अटकले हैं उन पर विराम लग जाएगा लेकि इसको काफी सोच समझ कि यह निर्ने लेना होगा क्योंकि पहले बीजेपी के जो निर्ने था पैदा हुआ है यह पूरा सवेधानी संकर से बचा जा सकता था तो पूरी तरीके से जो मुख्यमंत्री को बदला गया था तो यह पूरा इतना घटना करम नहीं होता और शायद इतनी भी किरकरी जो है आ सरकार को नहीं होगी तो ऐसे में आप कोई ऐसा भी निर्ने विदायकों को एक जुट करना होगा और वो एक नाम पर मोहल लगाएंगे तो इसके बाद तमाम बड़े वरिश नेताओं से मुलाकात के बाद तीन बजे बजे बेजेपी का जो मुख्याला है वहां पर विदानमिदा दल की बैठक होगी जिस पर सभी के नजर रहेंगे औ अब जो विदानमिदा दल का नेता है वो किसे चुना जाता है और किस तरीके से पूरे आगे की स्थित्यों को देखा जाता है क्योंकि 2022 की चुनाओं है दोजाबाइस की चुनाओं को फत्य करना एक ऐसी जिम्वेदारिक नरेकंदों पर देनी होगी जो कही ना कही एक एक चेहरा होगा जो कि तमाम विधायकों को पूरी सत्ता को और सीधे सीधे पूरे संगशन को साथ लेकर जो है आगे चलेगा 2022 की चुनाओं फत्य करना बीजेपी के पास इस वक्ती बड़ी चुनाओं की होगी तो यह बड़ा महत्त्रपून होगा रवी और पंकर जाफ हमारे जाजेपाल जी के यहाँ इस्तिवा देकर आ रहा हूँ कर लाओं जो चुनाओं आयोग की कारण एक्सो एक्कावन एक्सो ट्योसत अरा के अंतरगर्ण जो एक संबेदानिक संकट था और उस संबेदानिक संकट के कारण तो आपने सुना क्या कुछ कहा स्तिवा देने के बाद मुख्यमंत्री पीरत सिंग रावत ने और हमारे दो सम्वादाता हमारे साथ जुड़े हुए रवी कैन्पुरा और पंकर ज्राना रुख करेंगे पंकर ज्राना का पंकर चार तस्वीर इस वक दिखा रहे हैं सीएम पद की रेस में ये चारों है इसके लावा बिशन सिंग चुपाल का भी नाम अब लिया जा रहा है लेकिन जिस तरीके से ये स्तीफा हुआ है चुनाव जादा दूर नहीं है तो ऐसा सम्वेधानिक संकट हो सकता है या होगा इसका आकलन पार्टी ने शुरू में किया होगा जब तीरत सिंग रावत को लाया गया था तो आकिर ये जो फजीहत हुई है किया मेसेज़स से जनता में जाएगा और विपक्ष को भी एक मौका मिलेगा बिल्कुल आशा दिखिए विपक्ष को तो मौका मिली गया है क्योंकि सस्ता परिवर्टन बोद बड़ा नेड़ना होता है जनता के बीच में और प्रवर्टन बीच में निगेटिविटी इसी गई है और यहां पर भी आएसे लोग अभी सुपले के वक्ति में नराज ही रिषा है किसी भी मुख्यमंत्री को बदलना पड़ा पड़ा संग्ण दी बाजर ने लेकिन मुख्यमंत्री को एक चार महीने के बीतर बदल देना कहिना कहीं एक जन्ता के बीच में नखारात्मक बाच्पा के लिए गई है और यह चुनावों में इसका इफ्रेक्ट पढ़ने वाला है चुनाव जब होंगे आम चुनाव जब होंगे तो कहिना कि लोग इस बात को जुरूर सुचिफिकर को इसको लेकर चुनावों को परिवर्तन और इसी एक साल के ग्रीश चुनाव बढ़ने के बडलने के बाद बड़ी और एक बड़ी ऑड़ी आरही है कि दो दिन वह बहुत दूर्द मेरे रहेंगे और भात्मा कार्यकरता वाकात तो यह चीज़े हो रही है कि केंद्रे नेटर्वत की प्रोइटी में उत जाता है यह चुनावों के दुरान ही पता लगपाई लेकि जरूर काज़ा सकता कि सब्सक्राइब यह चिए लेकिन इसमेदानिक संकट की बाद जरूर जारी लेकिन राजनेट्टिक नफह नुक्तान वे जेका गया है क्यों कि दुरान ही आई थी ऐसी भी खबरे मिने तो कर रहे हैं यहाँ पर पंकर जाईए बताते हैं विस्तार से अपमें दश्रों को समझा देते हैं कि आखिरी सामधानिक संकट जो है वो क्यों आया है तो आप दोनों हमारे साथ बने हुए हैं आप से चर्चा हम लगातार कर रहे हैं कि क्या तीरत सिंग रावत को जब मुख्यमंत्री का चेहरा बदल कर लाया गया था उस वक्त इस समधानिक संकट काकला नहीं किया था शपत लेने के छे महीने के भीतर विधायक होना जरूरी है जनपतिनिदी कानून की धारा 151-A पर पेच फस गया है नौ सितमबर से पहले विधान सभा सदस्य बनना जरूरी है चनाव में एक साल से कम का वक्त है तो उप्चनाव संभव नहीं है शपत लेने के छे महीने के भीतर विधायक होना जरूरी है नौ सितमबर से पहले विधान सभा का सदस्य बनना जरूरी है जनपतिनिदी कानून की धारा 151-A में पेच फसा है चनाव में एक साल से कम का वक्त है तो उप्चनाव नहीं हो सकते और इसी के कारण विधायक नही बन पाएंगे दुबारा चनाव नहीं हो पाएगा विधायक नहीं बन पाएंगे और इसी का हवाला देते हुए इसी को ग्राउंड बनाते हुए तीरत सिंग रावत ने अपना सीफा दिया है तो क्या है समविधानिक संकट आप ये भी जान लीजे शपत लेने के छे महीने के भीतर विधायक होना जरूरी है चनाव में एक साल से कम का वक्त है तो उप्चनाव संभब नहीं है नौ सितंबर से पहले विधान सबा का सदस्य बनना जरूरी है तारीख जादा दूर नहीं है और सबसे बड़ी बात की अगले साल विधान सबा चनाव होने है तो एक साल का वक्त भी नहीं बचा है इस कारण इसी को आधार बना कर अपना स्तीफा तीरत सिंग रावत ने आधी रात के बाद राजजपाल बेबी रानी मौर्या को सौपा और उसी वक्त की ये तस्वीरे आप देख पा रहे हैं और इस बीच बड़े खबर ये मिल रही है कि जेपी न दो तस्वीरे तीरत सिंग रावत के एक कारेकाल जो कि बहुत ही अल्प रहा उसकी पूरी कहानी कह रही है जिस तरह से चेहरे को बदला था बीजपी ने राज्य के अंदर एक बार फिर से उसी चेहरे की विदाई हुई अब कोई तीसरा मुख्य मंत्री बनेगा उत्राखं के अंदर आधी रात को अपना स्तीफा राज्यपाल को सौंप दिया है तीरत सिंग रावत ने वक्ति सबसे बड़ी सियासी हल्चल पर हमारी नजर बनी हुई है कि उत्तरा खंड में किस तरह से तीरत सिंग रावत ने अपना सिंग दिया है अब अगला सीम कौन होगा मुख्यमंत्री की रेस में यह चार नाम है जो इस वक्त सबसे आगे है रेस में चल रहे है सत्पाल महाराच जो इससे पहले जब त्रिवेंदर सिंग रावत हटे थे और उसके बाद कौन मुख्यमंत्री बनेगा उस्पक्टी रेस में थे और अब इस्तुपाल महराच यहाँ पर भी रेस में है दंसिंग रावत रेस में रेतु खंडूरी रेस में है तो कंटीमा सिविदाक उशकर सिंग धामी भी रेस में है लगातर हम विस्तार से बात भी करेंगे के उप्चुनाओं प्टपर बिठाए जाते कौन से समीकरण होंगे सब चीजों पर चर्चा करेंगे लेकिन एक सवाल रवी ये है जो आर किसी के जहन में है कि आखर ये सम्विधानिक संकट आने क्यों दिया गया सल्ट में उप्चुनाओ थे उप्चुनाओ में मुख्यमंत्री लड़ सकते थे और आम से जीत हार का जो नतीजा है वो आ सकता था लेकिन ऐसा किया नहींगे इस सम्विधानिक संकट को आने दिया क्या कुछ वक्त पहले तक भी यही बयान दिये गये थे पूरा जो सविधानिक संकट इस वक्त भाजपस सरकार के सामने खड़ा होकर आया है ये पूरी इस्तिती ऐसी नहीं बनते हो सत्ता परिवर्तन जैसी जो फिर से संभावनाई उत्रा खट में बनी है वो पूरा इस तरीके से नहीं होता लेकिन यहां पर चुनाओ नहीं लड करते हैं तो वहां पर हार जीत के बाद इस तरीके की सिट्वेशन हैं वो सामने नहीं आती क्योंकि वहां पर भी जो है बीजेपी की ही जीत इस उपचनाओ में हुई है और ऐसे में यह तमाम चीज़ें हैं तमाम जो सियासी घटना करम उत्रा खट में बना है यह नहीं होता तो ऐसे में सौ दिन से कुछ अधिक के समय के यह मुख्यमंतरी अभी तक कि उत्राखन के काल में सबसे कम समय वाले मुख्यमंतरी तीरल सिंग रावत बन गए हैं और ऐसे में एक बार फिर से तमाम लोगों की यह नजरें अप्टिकी हुई है कि उत्राखन को एक नया चेहर इस वक्त मुख्यमंत्री की कुर्सी बिल्कुल काटो बरी है और इस कुर्सी पर बैठने के बाद तमाम इतनी जिम्मेदारियां जो है उनकंदों पर होगी जिनका तमाम पूरी तरीके से निर्वहन करना होगा 2022 के जो चुनाओं उसकी पूरी जिम्मेदारियां उसके पूरे जो भी जिम्मेदारेयां तैय करनी है वो खुद उस कुर्सी पर बैठ कर करनी होगी तो ऐसे में आज जो लगातार अटकले तेज हैं लगातार पूरा उत्राखंड ये जानना चाता है कि अब इन पांच सालों में फिर से तीसरा मुख्यमंत्री और लमाम जो हम लगातार सम जे अक्तित्वों में आया है यह इंडितिवारी को छोड़ कर कोई अपने मुख्यमंत्री पत्का कारेकाल पूरा नहीं कर पाया और यही इस वक्त सबसे बड़ी विडम बना